मन्जिले उन्ही को मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती पंखों से कुछ नहीं होता दोस्तों, होसलों से उड़ान होती मैं आसीर अंशारी एक बार की बात है, एक गुबारे वाला समदर के किनारे गुबारे बीच रहाता है उसके पास बहुत सारे गुबारे थे जब भी उसे लगता कि उसका बिजनेस या उसके पास उसकी बिकरी कम हो रही है तो वो एक गुबारा हावा में उड़ा देता था उसको देखके बच्चे अपने मामी पापा को बोलते थे कि गुब्बारा की धर्चा रहा, मुझे यही गुब्बारा लेना है तो वो देखते देखते उसके पास आ जाते थे तो और उसकी बिकरी बढ़नी शुरू हो जाती थे एक दिन वो यही कर रहा था कि एक छोटा सा बच्चा उसका पीछे से कुड़ता खीच रहा था वो पीछे मुण के देखता है कि बेटा क्या चाहिए आपको वो उसको बोलता है गुब्बारे वाले को वो बच्चा वो थोड़ा गरीब सा बच्चा लग रहा था वो उसको बोलता है कि क्या ये काले कला का गुबारा भी हवा में उड़ेगा वो बोलता है सारे गुबारे हवा में उड़ते है नीला, पीला, लाल, हरा, काला सब हवा में उड़ते हैं कि बेटे ये कलर से नहीं उड़ते है इसके अंदर जो गैस, हाइड्रोजन गैस भरी है उससे ये उपर हवा में उड़ते है तो दोस्तों हमें भी हमारी उड़जा, हमारी गैस हमें अपने अंदर भरनी है हम हमेशा दूसरों को देखते है और दूसरों के बारे में ये कहते है कि वो इतना बड़ा आदमी बन गया उसने इतना पैसा कमा लिया वो इतना कामियाब हो गया है, हमा मेशा यह कहते रहते हैं, हमें अपने उपर काम करना है, वही गैस, वही उड़जा हमें अपने अंदर भरनी है, वो गैस और उड़जा क्या है, वो उड़जा है, dedication, passion, excitement, hard work, जोश, जुनून, यह है उड़जा, और यह ऐसी सारी चीज़े हैं, जो हम किसी दूसरे से नहीं ले सकते, हमारे अंदर ही होती है, इसको हमें अपने अंदर भरना है, और उपर उड़ना है, यह कोई फरक नहीं पड़ता दोस्तों, कि हम फोटे हैं या बाड़े हैं, हम इंडिया में हैं या इंडिया से बाहर हैं, इससे कोई फरक नहीं पड़ता, हमारे अजुकेशन क्या है, इससे कोई फरक नहीं पड़ता, हमारे लेवल क्या है, उससे भी कोई फरक नहीं पड़ और उस गुबारे वाले से हमें एक सी खोर मिलती है कि हमें अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए गुबारे को छोड़ना ही पड़ेगा वो गुबारा छोड़ना बहुत जरूरी है और यह हमारे अपने ओपर डिपेंड करता है कि उसको हम कैसे छोड़ें तो दोस्तो अगर आपको यह वीडियो मेरा पसंद आया तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर कीजिए थैंक यू धन्यवाद दोस्तो गुडबाय चैहिं